दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे PhonePe App का upi id change किया जाता है। तो अगर आप भी चेंज करना चाहते हैं तो ये video step by step follow करते जाइए, आप अपने मनपसंद का upi id लगा सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं।
दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले आपको PhonePe एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं हम PhonePe के होम पेज में लॉगिन हो गए हैं। यहाँ पर नीचे की तरफ आपको माई मनी का ऑप्शन मिल रहा है, सिंपली आपको यहाँ पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप यहाँ पर माई मनी पर क्लिक करेंगे आपको bank account का ऑप्शन मिल रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको एक बार यहाँ पर क्लिक करना है, फिर यहाँ क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके बैंक का बहुत सारा डिटेल्स आ गया है। और अब आप यहाँ पर नीचे की तरफ देख सकते हैं तीन upi id यहाँ पर दिख रहा है, जिसमें से केवल एक ही upi id जो कि मोबाइल नंबर के बाद at the rate Y B L के नाम से एक्टिवेट है, बाकी दो upi id यहाँ पर एक्टिवेटेड नहीं है। तो इन पर क्लिक करके आप इन्हें भी एक्टिवेट कर सकते हैं, लेकिन इस upi id के पहले आपका मोबाइल नंबर है। तो अगर आप अपना custom upi id create करना चाहते हैं तो सिंपली आपको यहाँ पर प्लस के आइकन पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप यहाँ पर प्लस के आइकन पर क्लिक करेंगे कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल जाएगा। यहाँ पर आपको अपना नाम इंटर कर लेना है, जिस भी नाम से आप upi id बनाना चाहते हैं। इसके बाद यहाँ पर बता देगा कि ये नाम अवेलेबल है या नहीं। अगर पहले से किसी ने इस नाम से upi id बना लिया है तो ये नाम अवेलेबल नहीं होगा। इसके बाद आपको यहाँ पर कुछ और नाम यहाँ पर इंटर करना होगा, नंबर वगैरह इंटर करना होगा, जिससे आपको अवेलेबल मिल जाए। तो अगर आपका ये upi id available है तो इस upi id को आप क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने पाँच अप्रैल लिखा है, सिंपल सा upi id है, किसी को बताने में भी मुझे आसानी होगा। तो ऐसा upi id इंटर कर लेने के बाद अगर आपको upi id मिल जाता है तो सिंपली आपको क्रिएट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्रिएट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे आपका upi id create हो जाएगा। तो यहाँ पर आप जो देख रहे हैं ये मैंने डेमो के लिए दूसरे अकाउंट से क्रिएट किया हुआ है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कैसा नाम यहाँ पर भद्दा सा मैंने इंटर कर लिया, इसके बाद एक्टिवेट कर दिया था। तो आपको यहाँ पर ध्यान ये रखना है कि यहाँ पर सोच विचार के अपना upi id नाम रखना है, क्योंकि इसको बाद में आप चेंज नहीं कर सकते। आप यहाँ पर सिंपली डीएक्टिवेट कर सकते हैं या फिर एक्टिवेट कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको मॉडिफाई करने का ऑप्शन नहीं मिलता है। तो इसलिए आपको यहाँ पर ध्यान रख के upi id को क्रिएट करना है। मैं अभी इस upi id को क्रिएट कर चुका हूँ तो मैं इसे चेंज नहीं कर सकता। और हाँ, यहाँ पर एक बात का और ध्यान रखना है कि अगर आप यहाँ पर किसी भी एक नाम से upi id create करते हैं, जैसे कि ए एक्स एल के नाम से मैंने क्रिएट किया, तो यहाँ पर वाई बी एल और आई बी एल तीनों नाम से यहाँ पर upi id by default create हो चुका है। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है और यहाँ पर ये भी ध्यान रखना है कि यहाँ पर आप upi id बाद में चेंज नहीं कर सकते, इसलिए जो भी upi id रखेंगे आप उसको सोच विचार के रखिएगा। जो गलती मैंने किया वो गलती आप बिल्कुल भी मत दोहराइएगा।
तो दोस्तों, जैसा कि आपने देखा कि PhonePe App का upi id change करना कितना आसान है। I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। कोई भी डाउट है तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो पूरा लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।